हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Cars with Shivansh and I hope everyone is fit and fine. तो आज अपन बात करने वाले हैं vw virtus के बारे में। सबसे पहले मैं आपको इसका प्राइस ही बताता हूँ, क्योंकि इसके प्राइजेस अभी तक रिवील तो नहीं हुए हैं, पर ये Slavia से टेन से ट्वेंटी थाउजेंड महंगी रहने वाली है। तो मेरे हिसाब से इसके प्राइजेस होने वाले हैं टेन लाख एट्टी थाउजेंड से लेकर सेवनटीन लाख नाइन्टी थाउजेंड तक, मतलब टोटल ये एटीन लाख तक टच करने वाला है। इसका जो टॉप मॉडल रहेगा वन पॉइंट फाइव लीटर वाला। ये जो मॉडल आप अपने सामने देख रहे हो ये है वन लीटर टी एस आई का टॉप मॉडल। ये जी टी लाइन नहीं है, क्योंकि अगर जी टी लाइन होता तो इसके जो अलॉय व्हील्स होते वो ब्लैक होते और इसका रूफ भी ब्लैक होता। तो यार वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं एक चीज़ बता दूं, वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और अब अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसकी की की बात करते हैं। जो मैंने की आपको दिखाई, यही की आपको Slavia में भी मिलती है, टाइगन में भी मिलती है, कुशैक में भी मिलती है। सारी गाड़ियों में मतलब से, सेम की रहती है। फ्रंट फेशिया के बारे में बात करेंगे अब सबसे पहले अपन virtus के। इसका जो फ्रंट है इसमें क्रोम का काम बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा आपको। ग्रिल पे भी क्रोम होगा, नीचे बम्पर पे भी क्रोम है। ऐसा इसलिए क्योंकि इंडिया में लोगों को क्रोम बहुत पसंद है। <laughs> लोग बाहर जाके अपनी गाड़ियों में क्रोम किट लगवाते हैं। VOLKSWAGEN ने पहले क्या किया, क्रोम किट लगा के दे दी अपनी गाड़ी में। काफ़ी जगह क्रोम है, साइड प्रोफाइल में भी क्रोम है, डोर हैंडल्स पे भी क्रोम है और पीछे वाले बम्पर पे भी आपको क्रोम देखने को मिल जाएगा। अब इसकी हेडलाइट्स के बारे में बता देता हूँ। फुल्ली एलईडी हेडलाइट्स रहेंगी, पर फॉग लैंप में आपको एलईडी नहीं मिलने वाली, हेलोजन मिलने वाला है। तो ये तो एक चीज़ हो गई। रेयर प्रोफाइल की बात करते हैं अब अपन, क्योंकि रेयर प्रोफाइल मतलब जो पीछे की जो गाड़ी का डिज़ाइन है ना, वो सबसे गजब का है। मतलब पूरी गाड़ी में जो स्टैंड आउट चीज़ जो करती है वो इसका रेयर का लुक है। इसकी जो टेल लैम्प्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब मैं क्या बोलूँ, इतनी शानदार है, एक सेगमेंट अबव लग रही है गाड़ी पीछे से देखने में। स्मोक्ड है और साथ में उसमें एक जो लाइट दी गई है वो जेटा की याद दिलाती है, जो कि कार VOLKSWAGEN की एक सेडान थी जो कि 2018 में डिसकंटिन्यू हो गई, वैसी लगती है पीछे से। जैसा मैंने आपको बताया क्रोम का वर्क किया गया है, पीछे भी क्रोम है, तो क्रोम का वर्क तो काफ़ी है VOLKSWAGEN की virtus में, और टाइगन में भी काफ़ी क्रोम देखने को मिलता है। बाकी इस गाड़ी की क्या बात करूँ, मतलब गाड़ी देखने में तो बहुत ही अच्छी है और जो एक जर्मन गाड़ी का इसके अंदर डीएनए अलग ही दिखता है कट्स एंड क्रीसेस के कारण, तो ये जर्मन तो लगती ही लगती है। अब मैं कुछ इसके नेगेटिव्स भी बता देता हूँ। जैसे कि अभी आप इसका डोर देख पा रहे होगे, तो जो इसके डोर के अंदर की क्वालिटी, मतलब अंदर जो डोर के अंदर जो मटेरियल यूज़ किया गया है वो मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। हार्ड प्लास्टिक है, बहुत अच्छी क्वालिटी का तो नहीं है, मतलब और अच्छी क्वालिटी यूज़ की जा सकती थी। वैसे ही एटीन लाख तक की कार है ये। स्पेस की बात करें, नी रूम बहुत अच्छा है, अंदर थाई सपोर्ट भी अच्छा है। जो चीज़ कमी है वो है इसमें हेडरूम की। हेडरूम उतना अच्छा नहीं है। और जो इसकी सीट्स हैं वो सिर्फ दो लोगों के लिए कंफर्टेबल हैं, मतलब तीन लोग इसमें बैठ तो जाएंगे पर उतना कंफर्टेबल नहीं रहेंगे। सेम यही प्रॉब्लम है Slavia में, सेम यही प्रॉब्लम है टाइगन में और कुशैक में भी, क्योंकि ये सारी गाड़ियाँ मतलब टाइगन कुशैक एक platform पे हैं, Slavia virtus एक platform पे हैं, तो ये एक दिक्कत है।
बाकी इसकी जो लाइट्स हैं ऊपर वाली, इनकी भी क्वालिटी मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी। हार्ड प्लास्टिक काफ़ी हार्ड थी और मतलब क्वालिटी और इम्प्रूव की जा सकती थी VOLKSWAGEN के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से देखा जाए। पीछे आपको दो वेंट मिलेंगी एसी के, उसके नीचे दो आपको चार्जर मिलेंगे सी टाइप के। बाकी आर्मरेस्ट तो है ही गाड़ी में, और गाड़ी का फ्रंट का जो डैश है देखने में बहुत अच्छा लगता है। अब चलते हैं इसके आगे वाली सीट्स पे और देखते हैं इसमें आगे क्या-क्या आपको ऑफर कर रहे हैं, मतलब फीचर्स के बारे में भी बात करेंगे इसके। बिल्ड क्वालिटी तो बहुत अच्छी है, डोर के बंद होने की आवाज़ भी बहुत अच्छी है और बिल्ड क्वालिटी में इस गाड़ी में मुझे कोई कमी नहीं लग रही है। अब अपन बात करते हैं इसके अंदर के मटेरियल कैसे, मतलब फ्रंट जो डैशबोर्ड है वो कैसा है। तो मेरे हिसाब से यार इसमें हार्ड प्लास्टिक का काफ़ी इस्तेमाल किया गया है। ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ये तो ग्लॉस ब्लैक फिनिश में सिल्वर में भी है, और बाकी इसमें हार्ड प्लास्टिक ऊपर नीचे यूज़ किया गया है, तो वो मुझे लगता है और अच्छी क्वालिटी का मटेरियल यूज़ करना चाहिए था। ये जो एसी वेंट्स आपने अभी देखे ये सबसे बेकार क्वालिटी के लगते हैं, मतलब यही एक गाड़ी में ऐसा पार्ट है जो उसकी उसको कमी मतलब उसके लुक्स को कम कर देता है। बाकी इंटीरियर बहुत अच्छा है, आपको टेन इंच की टच स्क्रीन मिलने वाली है इसमें। और नीचे आपने जहाँ पे क्लाइमेट कंट्रोल देखा वो सेम है, टाइगन में भी सेम है, कुशाक Slavia में भी वही सेम यूनिट है। बाकी इसकी टच स्क्रीन का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। एक चीज़ इसमें कमी है, इसमें सिर्फ आठ स्पीकर है, जबकि अगर आप Slavia का टॉप मॉडल लोगे तो उसमें आपको एक सब वूफर भी मिल जाएगा। तो इसमें एक चीज़ ये हो गई कमी। ओ आर वी एम जो मतलब सॉरी इसका जो I R V M है वो काफ़ी अच्छे हैं, मतलब बहुत हाई क्वालिटी का है। अगेन इसका जो सनरूफ है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कितना खुलता है। अब देखो तो जो सनरूफ है वो पूरा एंड तक नहीं ओपन होता है, मुझे लगा पूरा होगा पर नहीं हुआ। अपनी एक्स यू वी में तो होता है और बाकी गाड़ियों में भी होता है, तो ये एक चीज़ होनी थी। अब चलते हैं इसकी ड्राइविंग वाली सीट पे, वहाँ चल के देखेंगे कि गाड़ी में और क्या-क्या ऑफ़र हो रहा है। तो एक चीज़ मैं आपको जब तक और बता देता हूँ, इसके जो अलॉय व्हील्स हैं वो मुझे उतने अच्छे नहीं लगे, क्योंकि इसमें सेवनटीन इंच के देने चाहिए थे कम से कम। गाड़ी का साइज़ बहुत अच्छा है, साइड प्रोफाइल काफ़ी हैवी लगती है गाड़ी, ऐसा लगता है हैवी ड्राइवर लोगों के लिए है <laughs> पर इसका जो अलॉयज़ हैं वो उसमें और बड़े देने थे, सिक्सटीन की जगह सेवनटीन इंच के देने चाहिए थे। अब चलते हैं अंदर, और सबसे प्यारा पार्ट मुझे जो लगता है रियर लुक के अलावा वो है इसका स्टेयरिंग। स्टेयरिंग बहुत प्यारा है, एट इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी है, फुल्ली डिजिटल। फुल्ली डिजिटल का मैं फ़ैन नहीं हूँ, मैं चाहता हूँ कि एनालॉग होना चाहिए गाड़ियों में, पर आजकल फुल्ली डिजिटल होने लगा है ज़माना, तो वो एक बात है। बाकी इसकी टच टच स्क्रीन का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा है, इन्फॉर्मेटिव भी है काफ़ी ज़्यादा इसकी टच स्क्रीन और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। लेदर रैप्ड है स्टीयरिंग व्हील, सारे फंक्शंस मिल जाएंगे आपको, ब्लूटूथ कॉलिंग के, क्रूज़ कंट्रोल, सारी चीज़ें। यहाँ पे आपको हेडलाइट्स के कंट्रोल और राइट में आपको मिलेंगे अपने वाइपर्स के कंट्रोल। नीचे VOLKSWAGEN के VOLKSWAGEN style में आपको हेडलाइट लेवलर और बाकी चीज़ें मिल जाती हैं। यहाँ पे लॉक अनलॉक की बटन है और गाड़ी में आपको नॉर्मल हैंड ब्रेक के साथ, ये तो मैनुअल में बैठे हैं अपन, वेंटिलेटेड सीट्स भी हैं। और एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी वो इसका पुश बटन स्टार्ट जो है वो बीच में दिया गया है, जैसे कि कोई स्पोर्ट्स कार हो। इसमें आपको वायरलेस चार्जर भी मिलेगा और इधर पे आपको कुछ नहीं मिलेगा, मिरर मेरे हिसाब से होना चाहिए था। बाकी लाइट्स की जो वही मैंने बोला बटन्स हैं, बटन की क्वालिटी मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी, जो मैं आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ। हैंड ब्रेक इसमें शायद दे, दे सकते थे इलेक्ट्रॉनिक। बाकी इधर कुछ स्पेस है और ये एडजस्टेबल है, इसका जो आर्मरेस्ट है आगे वाला। एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स नहीं है गाड़ी में। और एक चीज़ जो मुझे लगी, जो मैंने सोचा आपको बताऊं, वो है इसमें इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट्स देनी चाहिए थी यार। ऑलमोस्ट ये गाड़ी ऑन रोड आपको ट्वेंटी लाख की पड़ेगी और इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट्स नहीं है, वो तो मुझे एक ऐसा मिस लगा इस गाड़ी में। बाकी जो मैं, मुझे चीज़ें मिस लगी वो मैं आपको बता देता हूँ। उसमें 360 डिग्री कैमरा भी होना चाहिए था, पार्किंग के टाइम काफ़ी काम आता है, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी होना चाहिए था जो कि नहीं है इसमें। तो ये दो तीन फीचर मुझे लगे जो VOLKSWAGEN को और देने चाहिए थे जो उन्होंने नहीं दिए हैं, वो होना चाहिए था इसमें। बाकी जो मुझे काफ़ी चीज़ इसमें अच्छी लगी वो है इसका ग्राउंड क्लियरेंस, जो कि है 179 एम एम का। XUV 300 जो कि एक सब कॉम्पैक्ट SUV है, उसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 180 एम एम का। और एक सेडान VOLKSWAGEN की जो virtus है उसमें आपको जब 179 एम एम का मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है। ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में ये गाड़ी में इंडियन कंडीशंस के हिसाब से बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी, कोई दिक्कत नहीं जाने वाली आपको। तो ये तो एक बात हो गई। अब बात करते हैं आपको virtus लेनी चाहिए कि नहीं। देखो सेडेंस का जो मार्केट है Indian car market में गिरता जा रहा है, पर ऐसा ये बात नहीं है कि सेडेंस ख़त्म हो जाएंगी, चली जाएंगी। आज भी अगर आपको गाड़ी चलाने में मज़ा आता है तो सेडान जैसा परफॉर्मेंस और कोई कार नहीं दे पाती है। ड्राइविंग डायनामिक्स सेडान के ही सबसे अच्छे होते हैं। तो अगर आपको ड्राइविंग करना पसंद है, आप एक कार इंथुजियास्ट हो, तो आप VOLKSWAGEN की virtus के लिए जाओ। गाड़ी बहुत शानदार है मेरे हिसाब से। तो मुझे इसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा एक्सटीरियर का, इंटीरियर मेरे को Slavia का ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी ऑलमोस्ट सेम है ये गाड़ियाँ। इसमें जो इंजन की पावर है वो मैं आपको लास्ट में बता देता हूँ। वन लीटर TSI की 114 B H P, 178 newton metre of torque, और 1.5 लीटर जो TSI आने वाला है वो मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में वैसे मिलेगा। 148 BHP और 250 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क के साथ आएगा। तो अनमैच्ड परफॉर्मेंस रहेगी। बहुत अच्छा गियर बॉक्स है DSG, उसके ऊपर मैं एक अलग वीडियो लेके आऊँगा कि उसके लेने के क्या फ़ायदे या नुकसान है। बाकी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना यार, अब अभी तक देख लिया तो लाइक तो करके जाना ही। और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना आपको क्या लगता है virtus चलेगी कि नहीं, या इसका प्राइस बहुत ज़्यादा तो नहीं है। प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ Slavia से टेन से ट्वेंटी थाउजेंड महंगा रहेगा। कोई भी मॉडल उठा के देख लो Slavia का, उसमें टेन से ट्वेंटी थाउजेंड प्लस कर लो और virtus का सेम वही मॉडल उस प्राइस में आपको मिल जाए। तो गाइस यही था पूरा वीडियो vw virtus के ऊपर। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। बाय।